नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Tiwari the book society के माध्यम से प्राचीन इतिहास से संबंधित प्रमुख प्रश्नों की एक श्रृंखला शुरू करने जा रहा हूं, जहां आज की वीडियो में हमारा टॉपिक होगा सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता, जहां क्रमबद्ध तरीके से वे सभी प्रश्न जो पहले UPSC के परीक्षाओं में या पीसीएस की परीक्षाओं में या यूजीसी नेट की परीक्षाओं में पूछे गए हैं, उन्हीं प्रश्नों पर यहाँ चर्चा की जाएगी। प्रत्येक प्रश्न की उचित व्याख्या भी की जाएगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आज की क्लास में जो हमारा पहला प्रश्न है वो प्रश्न ये है कि परिपक्व हड़प्पा शिल्प की प्रमुख विशेषता के रूप में मनका बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य नहीं है। यानी कि आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार में से तीन ऑप्शन सही हैं, कोई एक ऑप्शन गलत है, उसी ऑप्शन को आपको चूज करना है। और क्वेश्चन ये है कि जो परिपक्व हड़प्पा सभ्यता थी, यानी कि हड़प्पा सभ्यता को हम तीन भागों में बांटते हैं, आरंभिक हड़प्पा सभ्यता, उसके बाद परिपक्व हड़प्पा और फिर अंत में उत्तर हड़प्पा। तो जो परिपक्व हड़प्पा काल था उसमें मनके बनाए जाते थे, शिल्पकला का नमूना था मनका। तो मनके बनाने के विषय में यहाँ पर कुछ कथन दिए हैं, हमें ध्यान रखना है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो नहीं पर ज़्यादा ध्यान देना है यहाँ पर आपको, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है आपके सामने कि हड़प्पा के मनके सोने, तांबे, शंखों, लाजवर्द, हाथी के दांतों तथा विभिन्न प्रकार के उपरत्नों से बने थे। ये पहला ऑप्शन है। तो हड़प्पा के मनके सोने, तांबे, शंखों, लाजवर्द, हाथी के दांत तथा विभिन्न प्रकार के उपरत्नों से बने थे क्या? दूसरा ऑप्शन है पुरातत्वविदों ने मनके बनाने वाली दुकानों को अपरिष्कृत वस्तुओं के जमाव के आधार पर पहचाना है। तीसरा ऑप्शन है चन्हूदड़ों में औजार, भट्टी एवं तैयारी के विभिन्न चरणों में मनके पाए हैं। चौथा ऑप्शन है बनावली में संरचना में बहुत सारे मनके परिष्कृत, अर्धपरिष्कृत एवं अपरिष्कृत दशाओं में प्राप्त हुए हैं। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको ये देखना है कि सही नहीं है, यानी कि तीन ऑप्शन सही होंगे, एक सही नहीं है। तो देखो इसका सही उत्तर है डी। तो अगर आप परिपक्व हड़प्पा काल के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि वहाँ पर बड़े पैमाने पर मनके बनाए जाते थे। और जो ये मनके हैं तो हड़प्पा सभ्यता में कार्नीलियन, जैस्फर, स्फटिक, क्वार्टज, सैल खड़ी जैसे पत्थर, इसके अलावा तांबा, कांसा, सोने जैसी धातुएं मिली हैं। शंख, फ्यांस और पक्की मिट्टी सभी का प्रयोग मनके बनाने के लिए किया गया है। इसीलिए कथन ए क्या है, सही है। इसके अलावा हड़प्पा की एक बस्ती थी चन्हूदड़ों। तो चन्हूदड़ों के उत्खनन से हमें ये पता चला है कि यहाँ पर ये औद्योगिक केंद्र था, यहाँ पर बड़े पैमाने पर मोहरे बनाए जाते थे।
और इसके अलावा भार और माप के बटखने भी बनाए जाते थे। इसके अलावा अर्नेस्ट मैके जो पुरातात्विक थे, उन्होंने यहाँ मनका बनाने का एक कारखाना और भट्टी की भी खोज की है, इसलिए कथन सी भी सही है। इसके अलावा पुरातात्विदों ने जो मनके बनाने वाली दुकानों के बारे में जाना है वो अपरिष्कृत वस्तु यानी कि कूड़े कचरे या फिर ऐसी वस्तु जिन्हें त्याग दिया जाता था उनके ढेर से पहचाना है, अतः कथन बी भी सही है। तो लेकिन जो डी कथन है ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि बनावली में ऐसा कुछ भी नहीं मिला है। तो मनके बनाने का जो संबंध है हड़प्पा से मिला है, चन्हूदड़ों से मिला है, कालीबंगन और लोथल से मिला है, लेकिन बनावली से तो हमें हल्की आकृति वाले मिट्टी के खिलौने मिले हैं, जौ मिले हैं, तांबे के वाणाग्र मिले हैं, तो इसलिए कथन डी गलत है। तो अगर आपसे ये पूछा जाए क्वेश्चन, परिपक्व हड़प्पा काल में शिल्प की विशेषता के रूप में मनके बनाने के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है, या मान लो क्वेश्चन पूछ ले कौन सा सत्य है, तो शुरुआत के तीन ऑप्शन सही हैं, इससे रिलेटेड चीज़ें आपके जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होने चाहिए अगर आपने चैप्टर पढ़ रखे हैं तो। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न हमारा ये है कि हड़प्पा स्थल में एक जगह मिली है कोट दीजी। तो जो हड़प्पा स्थल कोट दीजी है वो उस सभ्यता के निम्नलिखित में से किस प्रमुख स्थल के समीप है? यानी कि देखिए हड़प्पा की खुदाई जो हुई है उसमें एक जगह मिली थी कोट दीजी। अब वो क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछ रहा है कि जो कोट दीजी नाम की जगह है वो किस जगह के समीप है। तो पहला ऑप्शन है आपके सामने हड़प्पा, दूसरा ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, तीसरा ऑप्शन है लोथल और चौथा ऑप्शन है कालीबंगा। तो देखो जो कोट दीजी स्थल है ये मोहनजोदड़ो के पास स्थित है, अतः कथन कौन सा सही है इसमें? बी सही है। तो देखो जब आप हड़प्पा स्थल कोट दीजी की बात करोगे तो हड़प्पा स्थल कोट दीजी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है और ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है। और मोहनजोदड़ो की बात करेंगे तो वो भी सिंध प्रांत के लरकाना जिले में है। <clears throat> जबकि आप हड़प्पा की बात करोगे तो हड़प्पा कहाँ पर है? रावी नदी के किनारे स्थित है और कहाँ पर है? पाकिस्तान के मांटगोमरी जिले में है। जबकि लोथल की बात करोगे तो लोथल गुजरात के अहमदाबाद जिले के सरगाला गांव में है, भोगवा नदी के किनारे। कालीबंगन की बात करेंगे तो ये राजस्थान में है, हनुमानगढ़ जिले में। तो ऐसे में मोहनजोदड़ो भी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है और कोट दीजी भी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। तो कोट दीजी के सबसे समीप कौन सा है? मोहनजोदड़ो। तो इसका आंसर सही क्या होगा? मोहनजोदड़ो। आशा है चीजें आपको अच्छे से समझ में आ रही होंगी। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न हमारे सामने है कि हड़प्पा संस्कृति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। यानी कि यहाँ पर भी आपसे क्वेश्चन यही पूछा। देखो क्वेश्चनों पर जब आप पेपर देने जाएं तो क्वेश्चन में जरूर देखें कि क्वेश्चन में वो क्या पूछ रहा है कि सही है या सही नहीं है, तो बहुत ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना होता है। तो तीसरा क्वेश्चन कह रहा है हड़प्पा संस्कृति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। पहला ऑप्शन है यह उपमहाद्वीप के प्रारंभिक नगरों की साक्षी थी। तो क्या हड़प्पा सभ्यता भारत उपमहाद्वीप के प्रारंभिक नगरों की साक्षी थी, यानी कि प्रारंभिक नगरीय सभ्यता थी? क्या ये कथन सही नहीं है? तो ये कथन तो सही है क्योंकि हड़प्पा प्रारंभिक नगरों की साक्षी थी, प्रथम नगरीय सभ्यता इसे कहा जाता है। दूसरा ऑप्शन है इसमें दाईं से बाईं ओर लिखी जाने वाली लिपि के प्रथम उपयोग मिले हैं, यानी कि हड़प्पा की जो लिपि मिली है क्या वो दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी? तो ये कथन भी सही है भाई, हड़प्पा में जो लिपि के साक्ष्य मिले हैं वो दाईं से बाईं ओर ही लिखी जाती थी।
तीसरा ऑप्शन है इसमें मूर्ति बनाने की कला के माध्यम के रूप में लोह का प्रयोग हुआ था क्या? तो देखो हड़प्पावासी को लोहे के बारे में तो पता ही नहीं था, वो तो तांबे का प्रयोग करते थे, कांसे का प्रयोग करते थे। तो कथन सी गलत है। डी को भी पढ़ लेते हैं। इसमें मूर्ति बनाने की कला के माध्यम के रूप में पत्थरों का यूज होता था क्या? तो कथन डी बिल्कुल सही है, पत्थर की मूर्तियां वहां मिली हैं। तो यहाँ पर जो चार कथन मिले इनमें से गलत कौन सा है? सी। तो सी कथन लिखा है इसमें मूर्ति बनाने की कला के रूप में लोह का प्रयोग किया जाता था, तो नहीं, हड़प्पा वालों को लोह के बारे में पता ही नहीं था, वो तो लोहे का प्रयोग करते नहीं थे, वो तो तांबे और कांसे का प्रयोग करते थे। तो हड़प्पा जो नगर है ये प्रथम नगरीय सभ्यता रही है, पहला ऑप्शन इसलिए सही है। यहाँ पर जो लिपि है वो दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी, इसलिए दूसरा कथन भी सही है। तीसरा कथन गलत इसलिए है क्योंकि हड़प्पावासी लोहे का प्रयोग नहीं करते थे। और चौथा कथन भी बिल्कुल सही है क्योंकि मूर्ति बनाने के लिए पत्थरों का प्रयोग किया जाता था। अब चलते हैं हम चौथे प्रश्न के ऊपर। तो हड़प्पा संस्कृति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यानी कि यहाँ पर कुछ कथन दिए हैं आपको और आपको हड़प्पा संबंधित इन कथनों पर क्या करना है, विचार करना है। पहला कथन है कि हड़प्पा संस्कृति सिंध और पंजाब में परिपक्व हुई। तो क्या हड़प्पा संस्कृति सिंध और पंजाब में परिपक्व हुई है? पहला कथन ये है। दूसरा कथन यह है कि वहां से यह दक्षिण तथा पूर्व की ओर फैली। तीसरा कथन यह है कि वह क्षेत्र जहां यह फैली मिस्र तथा मेसोपोटामिया से बड़ा था क्या? आगे आपसे इन कथनों से क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, यानी कि आपको तीन कथन दिए हैं और वो पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो क्या हड़प्पा संस्कृति, ऑप्शन आपके दिया भी है केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन या एक दो तीन। तो या तो इसमें से एक कोई एक सही होगा या तीनों सही हो सकते हैं या कोई से दो सही होंगे। तो देखो, तो क्या हड़प्पा संस्कृति सिंध और पंजाब में परिपक्व हुई थी? तो अगर आप देखोगे हड़प्पा संस्कृति की अगर हम बात करें तो 1921 में हड़प्पा स्थल की खोज के आधार पर इसका नाम हड़प्पा संस्कृति रखा गया और सिंध के क्षेत्र में बड़े पैमाने पर इसके बहुत सारे जो है केंद्रीय क्षेत्र मिले भी हैं। तो अतः पहला कथन बिल्कुल सही है कि हड़प्पा संस्कृति सिंध और पंजाब में ही परिपक्व हुई थी। दूसरा ऑप्शन है यह है कि क्या दक्षिण और पूर्व की ओर फैली थी? तो हड़प्पा संस्कृति की अगर हम बात करें तो ये पंजाब और सिंध में मुख्यतः सिंधु घाटी में इसका विस्तार होता गया और इसका विस्तार दक्षिण और पूर्व में हुआ। ये पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान के भाग ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग भी था शामिल। तो अतः कथन दो भी सही है कि ये दक्षिण और पूर्व की तरफ फैली थी। और हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्र इतना बड़ा था कि इजिप्ट और मेसोपोटामिया से भी बड़ा था। ये इतनी बड़ी नगरीय संस्कृति कहीं पर भी नहीं थी। अतः कथन तीन भी सही है, यानी कि जो ऑप्शन डी है यहाँ पर एक, दो और तीन, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। तीनों कथन ही हड़प्पा से संबंधित बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, पांचवें प्रश्न पर। सिंधु घाटी के लिए मेसोपोटामियाई रिकॉर्ड में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? यानी कि जो मेसोपोटामिया के लेख मिले हैं उन लेख में सिंधु घाटी सभ्यता के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो पहला ऑप्शन है दिलमुन, दूसरा है मिलहुआ, तीसरा है मगान, चौथा है फलका।
तो देखो कुछ थोड़ी सी पीडीएफ में यहाँ पर मिसप्रिंट है, मेगन लिखा हुआ है सी ऑप्शन पे, ये मगान है। तो इसका सही आंसर क्या है? तो अगर आप एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की देखेंगे तो वहाँ पर साफ साफ लिखा है कि सिंधु घाटी सभ्यता में व्यापार के संदर्भ में तीन समूह मिलते हैं, ठीक है, जिसमें जो मेलुहा शब्द यूज़ किया गया है वो सिंधु घाटी सभ्यता के लिए यूज़ किया गया है। जबकि अगर हम दिलमुन शब्द की बात करें तो दिलमुन शब्द की अगर हम बात करें तो दिलमुन जो है वो बहरीन द्वीप के लिए यूज़ हुआ है, जबकि जो मगान शब्द है उसकी तुलना मकरान तट से की गई है। जबकि जो मैसोपोटामियाई लेख मिले हैं उसमें मेलुहा नाविकों का देश बताया गया और ये सिंधु घाटी सभ्यता के लिए यूज़ किया गया है। तो ऑप्शन इसका कौन सा सही है? बी। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लिए मैसोपोटामियाई रिकॉर्ड में किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो इस शब्द का प्रयोग किया गया है मेलुहा। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? यानी कि चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तीन हड़प्पा से रिलेटेड होंगे और एक हड़प्पा से रिलेटेड नहीं होगा। तो चन्हूदड़ो, अभी पिछले प्रश्न में हमने चर्चा करी कि चन्हूदड़ों में शिल्पकल शिल्प निर्माण कार्य होते थे, तो चन्हूदड़ो तो है ही। कोट दीजी के बारे में भी पढ़ा था आपने कि सिंध के सबसे नजदीक है कोट दीजी। सोहागौरा ये आपने नहीं पढ़ा और देसलपुर भी अभी नहीं आपने पढ़ा। तो इसका सही ऑप्शन है सोहागौरा, क्योंकि अगर आप सोहागौरा की बात करोगे तो चन्हूदड़ो और कोटदीजी तो वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है, तो ये हड़प्पा में सिंधु नदी के किनारे स्थित हो गए। देसलपुर की बात करोगे तो ये भारत में गुजरात के कच्छ में है, जबकि जब आप सोहागौरा की बात करोगे तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में है और बिल्कुल कोने पर है गोरखपुर। तो जो सोहागौरा है वो हड़प्पाई स्थल नहीं है, बल्कि वो जगह गोरखपुर की है और यह मौर्य काल से संबंधित है। तो चन्हूदड़ो, कोट दीजी और देसलपुर ये तो हड़प्पा से रिलेटेड साइट्स हैं, लेकिन अगर आप सोहागौरा की बात करोगे तो सोहागौरा कहाँ पर है? गोरखपुर में है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आशा है सभी प्रश्न आपको अच्छे समझ में आ रहे होंगे। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी जरूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम सेवन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमें ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है। यानी कि आपके सामने तीन ऑप्शन है और ये बताने आपको तीन में से कितने ऑप्शन हड़प्पा सभ्यता के लक्षणों के बारे में बता रहा है। तो हड़प्पा के लोगों के विशाल महल और मंदिर होते थे क्या? दूसरा ऑप्शन पूछ रहा है वे देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। तीसरा ऑप्शन पूछ रहा है वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे। तो अब आपको सही कथन चुनने हैं, क्या केवल एक और दो सही है, या केवल दो सही है, या एक दो तीन सही है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप मुझे बताइए क्या हड़प्पा में विशाल महल और मंदिर मिले थे? तो हड़प्पा में तो मंदिर मिले ही नहीं, एक बार को महल जैसी संरचना तो मिली है। वे देवी देवताओं दोनों की पूजा करते थे। हाँ, ये बात सही हो सकती है कि वो देवी देवताओं की पूजा करते थे, क्योंकि मृदभांड मिले हैं और मूर्तियाँ मिली हैं बहुत सारी, वहाँ से देविकाएं मिली, वेदिकाएं मिली हैं। ये युद्ध में घोड़े द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे। नहीं, हड़प्पा वाले लोग तो शांति प्रिय थे। और दूसरी बात, इन्हें यहाँ पर घोड़ों के साक्ष्य मिले ही नहीं है।
तो पहला और तीसरा तो पक्का ही गलत हो गया, केवल दूसरा ही सही है। तो ऑप्शन में देखेंगे तो बी ऑप्शन है केवल दो, तो इसलिए केवल दो ही सही है, वो देवी देवताओं दोनों की पूजा करते थे और बाकी दोनों ऑप्शन क्या है आपके गलत हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि सिंधु घाटी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिर से आपको सिंधु घाटी से रिलेटेड कुछ कथन दिए जा रहे हैं, दो कथन दिए गए हैं और आपको ये बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो कह रहा है यह प्रमुखता लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व उपस्थित तो थे लेकिन वर्चस्वशाली नहीं थे। यानी कि हड़प्पा सभ्यता इस लोक की सभ्यता थी, धर्म तो था लेकिन धर्म का दबदबा नहीं था। क्या ऑप्शन सही है? तो ये बात बिल्कुल सही है। जब आप हड़प्पा सभ्यता का अध्ययन करोगे तो पता चलेगा आपको धर्म के बारे में तो पता चला, मृण मूर्तियां तो मिली, नृत्य की मूर्ति, नृत्य करते हुए एक देवी की मूर्ति मिली है, पशुपतिनाथ के रूप में मे भी शिवजी हो सकते हैं ऐसा माना गया है, लेकिन मंदिर नहीं मिले। तो हड़प्पा लौकिक सभ्यता थी, धर्म था, धर्म को लोग फॉलो करते होंगे, देवी देवताओं की पूजा करते होंगे, लेकिन धर्म का दबदबा नहीं था, धर्म वर्चस्वशाली नहीं था। दूसरा ऑप्शन है उस काल में भारत में कपास से वस्त्र बनाए जाते थे, तो सिंधु घाटी लोगों ने ही सबसे पहले ये माना जाता है विश्व में कपास की खेती की होगी। तो दोनों ही कथन सही हैं। ऑप्शन है आपके पास केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना तो दो, तो एक और दो दोनों। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा संस्कृति की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यानी कि फिर से आपको हड़प्पा से रिलेटेड कुछ लाइनें दी हुई हैं और आपको ये ऑप्शन देखने हैं पहले। तो पहला ऑप्शन है ये नगरीय संस्कृति थी, दूसरा ऑप्शन है इनकी लिपि चित्रात्मक थी, तीसरा ऑप्शन है इन लोगों ने मापन प्रणाली का विकास किया था। क्वेश्चन आपसे कह रहा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, यानी कि तीन ऑप्शन है आपके पास सामने। तो पहला ऑप्शन है कि ये नगरीय संस्कृति थी, तो हड़प्पा संस्कृति नगरीय संस्कृति जिसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है, ये कथन तो बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है क्या इसकी लिपि चित्रात्मक थी, ये बात भी बिल्कुल सही है कि हड़प्पा की जो लिपि मिली उसे आज तक पढ़ा नहीं गया है, ये एक रहस्यमयी लिपि है और ये चिन्हात्मक लिपि है, ये भी बात सही है। इन लोगों ने मापन प्रणाली का विकास किया था, तो हड़प्पा की खुदाई में बहुत सारे बाट वगैरह भी मिले हैं, तो इससे पता चलता है कि इन्होंने मापन प्रणाली का विकास किया था। तो ये तीनों ही कथन सही हैं, तो अतः डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा कि कथन एक दो तीन तीनों ही क्या हैं, सही हैं। Question number ten, question number ten कह रहा है कि हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। यानी कि यहाँ पे हड़प्पा संस्कृति से संबंधित कुछ कथन दिए हैं और आपसे ये पूछ रहा है कौन सा असत्य है। चार ऑप्शन दिए हैं, तीन सही होंगे और एक गलत होगा, जो गलत वाला है वही हमारा आंसर होगा, क्योंकि उसने यही पूछा कि कौन सा गलत है। तो पहला ऑप्शन है कि इस संस्कृति के लोगों ने सबसे पहले कपास का उत्पादन किया था। तो अभी पिछले ही प्रश्न में हमने चर्चा करी थी कि भाई हड़प्पा संस्कृति के लोगों ने सबसे पहले कपास का उत्पादन किया था, ये बात तो बिल्कुल सही हो गई।
दूसरा ऑप्शन है इस काल के लोगों ने लोहे के औजारों का उपयोग किया था, तो ये तो हमने नहीं पढ़ा, हमने तो ये पढ़ा था पिछले प्रश्नों में कि हड़प्पा काल के लोगों को लोहे के बारे में नहीं पता था, तो कथन भी तो गलत है, बट फिर भी अगले दो कथन हम पढ़ लेते हैं। इस काल के लोग तिल और सरसों का उत्पादन करते थे, तो हड़प्पाई खुदाई से हमें पता चलता है कि हाँ भाई यहाँ के लोगों ने तिल और कपास, तिल और सरसों का उत्पादन किया था। चौथा है कालीबंगा में जुते हुए खेत के अवशेष मिले हैं, ये बात भी बिल्कुल सही है, तो कालीबंगा में जुते हुए खेतों के अवशेष मिले हैं। तो इस काल के लोगों ने लोहे के औजारों का उपयोग किया था, ये वाला कथन इसमें गलत है और यही हमारा सही आंसर है, क्योंकि क्वेश्चन हमसे यही पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। यानी कि फिर से आपसे तीन ऑप्शन दिए हैं और ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। तो क्या पशुपति इस काल का महत्वपूर्ण देवता थे? तो पशुपति इस काल के महत्वपूर्ण देवता थे, ऐसा हमें साक्ष्य मिले तो हैं, तो ये कथन तो सही होना चाहिए। दूसरा कथन है कि इस काल के लोग कांसा निर्माण विधि जानते थे, तो ये बात भी बिल्कुल सही है कि वो तांबे में टिन मिलाकर कांसे की तैयारी करते, कांसा तैयार करते थे। ये संस्कृति अश्व केंद्रित थी, तो अश्व का मतलब तो घोड़ा होता है और घोड़े यहाँ पर पता ही नहीं थे कि घोड़े थे या नहीं थे, इसके तो कोई साक्ष्य मिले नहीं है। तो कथन एक और दो सही है, तो हमारे सामने ऑप्शन है केवल एक, एक और तीन, एक और दो, तो कथन सी हमारा बिल्कुल सही है क्योंकि तीसरा ऑप्शन तो गलत है, हड़प्पा वाले लोग अश्व केंद्रित नहीं थे। बारहवां क्वेश्चन है आज हमारा, आशा है चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ रही होंगी। जिन बच्चों ने हड़प्पा सभ्यता वाला चैप्टर पढ़ रखा है उनके लिए तो चीज़ें आसान है, जिन्होंने नहीं पढ़ रखा है तो वो हमारी B H I C one three one की सीरीज है इग्नू की, वहाँ से इस चैप्टर को पढ़ सकता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, हड़प्पा संस्कृति में व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। तो हड़प्पावासी व्यापार भी करते थे, तो व्यापार करने पर जो कुछ स्टेटमेंट दिए यहाँ पर और कौन सी कथन सही है ये हमें बताना है। तो इस संस्कृति में व्यापार बड़े पैमाने पर होता था, ये बात तो बिल्कुल सही है। हड़प्पा सभ्यता में व्यापार तो बड़े पैमाने पर होता था, मेसोपोटामिया के लेख भी मिले हैं, मेसोपोटामिया वाले लोगों से व्यापार भी होता था। तो हड़प्पा संस्कृति के लोग जीवन में व्यापार का बड़ा महत्व था। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल में अनाज के बड़े बड़े कोठार मिले हैं, मिट्टी की मोहरें मिली हैं, जिससे पता चलता है हाँ भाई ये लोग व्यापार करते थे। दूसरा ऑप्शन है इस काल में व्यापार के लिए धातु की मोहरों का प्रयोग होता था क्या? तो ये कथन हमें नहीं मिला है, क्योंकि हड़प्पा के लोग तो मिट्टी की मोहरों का निर्माण करते थे, सैलखड़ी के पत्थरों की मोहर बनी हुई थी वहाँ पर, तो धातु तो के सिक्के तो यहाँ पर मिले ही नहीं है। तो कथन दो गलत है और कथन एक सही है। तो ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। तो केवल एक वाला ऑप्शन यानी कि हमारा पहला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
Question number thirteen, question number thirteen कह रहा है कि हड़प्पा संस्कृति की धार्मिक प्रथा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। यानी कि आपने हड़प्पा की धार्मिक प्रथा को पढ़ा होगा, अब उसके बारे में आपको बताना है कौन सा कथन सही है। यानी कि चार कथन यहाँ पर दिए हैं, तीन गलत होंगे, एक सही होगा। तो कह रहा है, पहला ऑप्शन है कि इस संस्कृति के लोग मातृ देवी की पूजा करते थे क्या। दूसरा है, इस संस्कृति में वृक्ष और पशु पूजा का प्रचलन था। तीसरा है, इस काल में पूजा अर्चना के लिए मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। और चौथा है, इस काल के लोग अनिष्ट से बचने के लिए ताबीज पहनते थे। तो देखिए यहाँ पर ना क्वेश्चन में थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गई है। यहाँ पर एक चीज़ जुड़नी चाहिए कि हड़प्पा संस्कृति की धार्मिक प्रथा के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है। यानी कि यहाँ पर एक चीज़ जुड़नी चाहिए, कौन सा कथन सही नहीं है। ठीक है भाई, तो यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे, यहाँ पर एक चीज़ जुड़नी चाहिए, यहाँ पर कौन सा कथन सही नहीं है, यहाँ पर ये चीज़ आनी चाहिए। क्योंकि देखो हड़प्पा संस्कृति के लोग माता देवी की तो पूजा करते थे, ये बात बिल्कुल सही है। वृक्ष और पशु पूजा का प्रचलन था, साक्ष्य मिले, ये बात बिल्कुल सही है। मंदिरों के बारे में कुछ नहीं पता है, तो कथन सी गलत है। ताबीज वगैरह पहनते थे, ये बात हमें कब्रों से पता चली है। तो तीन ऑप्शन तो सही है, ए बी डी, सी गलत है। तो ये क्वेश्चन में थोड़ी सी गलती हो गई, यहाँ पर आना चाहिए कि हड़प्पा संस्कृति की धार्मिक प्रथा के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है। यानी कि फिर से आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कुछ कथन दिए जा रहे हैं, उनमें से पूछ रहा है कौन सा सही है। पहला क्वेश्चन है, पहला ऑप्शन है, इस संस्कृति का उदय भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ और यहीं से इसका विस्तार दक्षिण पूर्व में हुआ। तो ये कथन तो बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने पिछले प्रश्नों में पढ़ा था, आप पिछले प्रश्न में देख सकते हैं कि हड़प्पा संस्कृति का उदय भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमी भाग में हुआ था, सिंध पंजाब की तरफ, फिर यहाँ से दक्षिण और पूर्व की तरफ फैली। दूसरा ऑप्शन है, हड़प्पा संस्कृति का नाम इसके हड़प्पा नामक नदी के किनारे स्थित होने से हुआ था। तो ये कथन तो बिल्कुल गलत है। हड़प्पा का नाम तो इसलिए पड़ा था क्योंकि हड़प्पा नाम का शहर था। तो पहला सही है, दूसरा गलत है अब तक। तीसरा है, धौलावीरा और राखीगढ़ी में हड़प्पा संस्कृति की तीनों अवस्थाएँ, प्राक हड़प्पा, इसके अलावा हड़प्पा कालीन तथा उत्तर हड़प्पा तीनों मिली हैं। तो ये बात तो बिल्कुल सही है। तो कह रहा है निम्नलिखित कोड का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनिए। तो सही उत्तर है हमारा एक और तीन। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत और सिंध प्रांत से शुरू हुई थी और दक्षिण पूर्व की तरफ फैली थी। और तीसरा इसलिए है कि परिपक्व वाले जो नगर है, प्रारंभिक वाले जो नगर हैं और परि आरंभिक वाले जो नगर हैं, उत्तरकालीन जो नगर हैं, वो सारे सारे यहाँ पर मिले हैं धौलावीरा और राखीगढ़ी में। तो एक और तीन हमारा बिल्कुल सही उत्तर है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। और आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न और फिफ्टींथ नंबर का जो प्रश्न है वो ये है कि हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मोहरे इस संस्कृति की सर्वोत्तम कलाकृतियां हैं, पहला ऑप्शन। दूसरा, ये मुख्यतः वाणिज्यिक संस्कृति थी। तीसरा, ये संस्कृति प्रस्तर शिल्प में भी उतनी ही विकसित थी जितनी धातु शिल्प में। कौन सा कथन इनमें से सही है ये आपको बताना है। केवल एक और दो, केवल तीन, दो और तीन, या फिर एक दो तीन।
तो अब हम इस प्रश्न का जो उत्तर है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। जब हम अगली वीडियो शुरू करेंगे तो सबसे पहले इसी प्रश्न के उत्तर को जानेंगे। आशा है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। और वे सही विद्यार्थी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ये प्रश्न बिल्कुल रामबाण के लिए कार्य करेंगे और आपको इनमें ये प्रश्न करने से आपके बहुत सारे प्रश्न अपने आप ही कंप्लीट हो जाएंगे। तो अभी हड़प्पा से रिलेटेड और भी कुछ प्रश्न, प्रमुख प्रश्न आएंगे जिनकी चर्चा हम पा-, इसके पार्ट टू में करेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें।